लूका रचित सुसमचार छटवा अध्याय फिर सब्द के दिन वे खेतों में से होकर जा रहा था और उसके चेले बालें तोड़ तोड़ कर और हाथों से मल-मल कर खाते जाते थे। तब फरीशियों में से कई एक कहने लगे तुम वे काम क्यों करते हो जो सब्द के दिन करना उचित नहीं। इशु ने उनको उत्तर दिया। क्या तुमने ये नहीं पढ़ा कि दाउद ने जब वे और उसके साथी भूके थे तो क्या किया। वे क्यों कर परमेश्वर के घर में गया और भेट की रोटियां लेकर खाई। जिने खाना याजकों को छोड़ और किसी को उचित नहीं और अपने साथियों को भी दी। और उसने उनसे कहा मनुष्य का पुत्र सब्द के दिन का भी प्रभू है। और ऐसा हुआ कि किसी और सब्द के दिन को वे आरातनालय में जाकर उबदेश करने लगा। और वहां एक मनुष्य था जिसका दाहिना हाथ सूखा शास्त्री और फरीसी उस पर दोश लगाने का अवसर पाने के लिए उसकी ताक में थे कि देखें कि वे सब्द के दिन चंगा करता है कि नहीं। परंतु वे उनके विचार जानता था इसलिए उसने सूखे हाथ वाले मनुष्य से कहा उठ बीच में खड़ा हो। वे उठ ख करना और उसने चारों और उन सभों को देख कर उस मनुष्य से कहा अपना हाथ बढ़ा। उसने ऐसा ही किया और उसका हाथ फिर चंगा हो गया। परंतु वे आपे से बाहर होकर आपस में विवात करने लगे कि हम इश्यू के साथ क्या करें। और उन दिनों में वे पहार प प्रार्तना करने को निकला और परमेश्वर से प्रार्तना करने में सारी रात बिताई। जब दिन हुआ तो उसने अपने चेलों को बुला कर उन में से बारह चुंडिये और उनको प्रेरित कहा। और वे ये हैं शमौन जिसका नाम उसने पतरस भी रखा। और उसका भाई और याकूब और यहन्ना और फिलिप्पुस और बर्तुलमें और मत्ती और थोमा और हल्फई का पुत्र याकूब और शमोन जो जेलोतेस कहलाता है। समुद्र के किनारे से बहुतेरे लोग जो उसकी सुनने और अपनी बिमारियों से चंगा होने के लिए उसके पास आये थे, वहां थे, और अशुद आत्माओं के सताय हुए लोग भी अच्छे किये जाते थे, और सब उससे चूना चाहते थे, क्योंकि उसमें से सामर्थ निक तुम्हारा है, धन्य हो तुम जो अब भूके हो, क्योंकि तरप्त किये जाओगे, धन्य हो तुम जो अब रोते हो, क्योंकि हसोगे, धन्य हो तुम जब मनुष के पुत्र के कारण लोग तुमसे बैर करेंगे, और तुम्हें निकाल देंगे, और तुम्हारी निंदा करें उस दिन आनन्दित होकर उचलना, क्योंकि देखो, तुम्हारी लिए स्वर्ग में बड़ा प्रतिफल है, उनके बाप दादे भविश्वदत्ताओं के साथ भी वैसा ही किया करते थे, परंतु हाए तुम पर जो धन्वान हो, क्योंकि तुम अपनी शांती पा चुके, हाए त उनके बाप दादे जूटे भश्वदत्ताओं के साथ भी ऐसा ही किया करते थे, परंतु मैं तुम सुनने वालों से कहता हूँ, कि अपने शत्रों से प्रेम रखो, जो तुम से बैर करें, उनका बहला करो, जो तुमें श्राप दे, उनको आशीश दो, जो तुमारा अपमा करें, उनके लिए प्रार्तना करो, जो तेरे एक गाल पर थपड मारे, उसकी और दूसरा भी फेर दे, और जो तेरी दोहर छीन ले, उसको कुरता लेने से भी न रोक, जो कोई तुझ से मांगे, उससे दे, और जो तेरी वस्तु छीन ले, उससे न मांग, और जैसा तुम च अपने प्रेम रखने वालों के साथ प्रेम रखते हैं और यदि तुम अपने भलाई करने वालों ही के साथ भलाई करते हो तो तुम्हारी क्या बढ़ाई क्योंकि पापी भी ऐसा ही करते हैं और यदि तुम उन्हें उधार दो जिन से फिर पाने की आशा रखते हो तो तुम् तुम्हारे लिए बड़ा फल होगा और तुम परमप्रधान के संतान ठहरोगे क्योंकि वे उन पर जो धन्यवाद नहीं करते और बुरों पर भी क्रपालू है। लोग पूरा नाप दबा दबा कर और हिला हिला कर और उभरता हुआ तुम्हारी गोद में डालेंगे क्योंकि जिस नाप से तुम नापते हो उसी से तुम्हारे लिए भी नापा जाएगा। समान होगा। तु अपने भाई की आँख के तिनके को क्यों देखता है और अपनी ही आँख का लठा तुझे नहीं सूझता। और जब तु अपनी ही आँख का लठा नहीं देखता तो अपने भाई से क्योंकर कह सकता है कि हे भाई ठहर जा तेरी आँख से तिनके को निकाल दूँ। हे कप्टी, पहले अपनी आँख से लठा निकाल, तब जो तिनका तेरे भाई की आँख में है, भली भाती देख कर निकाल सकेगा। कोई अच्छा पेड नहीं जो निकम्मा फल लाए, और ना तो कोई निकम्मा पेड है जो अच्छा फल लाए। हर एक पेड अपने फल से पहचाना जाता है, क्योंकि लोग जाडियों से अंजीर नहीं तोड़ते, और ना जड़बेरी से अंगूर, भला मनुष्य अपने मन के भले भंडार से भली बातें निकालता है, और बुरा मनुष्य अपने मन के बुरे भंडार से बुरी बातें निकालता है, क्योंकि जो मन में भरा है, वही उसके मुह पर आता है। जब तुम मेरा कहना नहीं मानते, तो क्यों मुझे हे प्रभु हे प्रभु कहते हो। जो कोई मेरे पास आता है, और मेरी बाते सुनकर उन्हें मानता है, मैं तुम्हें बताता हूँ कि वह किस के समान है। वह उस मनुष के समान हैं, जिसने घर बनाते समय भूमी गहरी खोट कर चटान पर नेव डाली, और जब बाढ़ आई, तो धारा उस घर पर लगी, परंतु उसे हिला न सकी, क्योंकि वह पक्का बना था. परंतु जो सुनकर नहीं मानता, वह उस मनुष के समान हैं, जिसने मिट्टी पर बिना नेव का घर बनाया. जब उस पर धारा लगी, तो वह तुरंत गिर पड़ा, और वह गिर कर सत्यनाश हो गया.